नमस्कार सिल्क टीवी देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सत्यम आईए करते हैं खबरों की सुरुआत सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर देश्वियापी बंदी का भागलपुर में दिखा व्यापक असर मजदूर संगठन नेकेंद सरकार की नितियों के खिलाप किया परदर्शन प्रेड यूनियन के आवाहन पर प्रेंग करमचारी रहे हरताल पर जिले में 300 कलोर का कारोबार हुआ प्रभाबित भागलपुर और पाका में गुरुवार को मुख्यों इंतरी नितिश कुमार कई योजनाओं का करेंगे सिला नियास सारी तैयारी हुई पूरी ठंड को देखते वे 12 जनरी तक जिले के सभी स्कूल रहेंगे बंद डियम परनप कुमार ने जारी किये आदेश और बंदी के दारान सुरक्षा के दिखे पुखता इंतिजाम सभी चौक चौराओं पर मजिस्ट्रेट के साथ पूलीस जवान थे तैयनाद अब समाचार विस्तार से मजदूर विरोधी निती के खिलाफ बुद्दवार को केंद्रिय ट्रेड यूनियन की ओर से देश वियापी हर्ताल का आवाहन किया गया वहीं भागलपूर में हर्ताल के समर्थन में एकटू, सीटू, सेवा और अन्य संगठन के बैनर तले विरोध पर दर्सन किया गया इस दोरान मजदूरों ने अपनी मांग और हर्ताल के समर्थन में केंद्र सरकार एवम राज्य सरकार के खिलाफ जमकर नारेवाजी की समर्तन जुलूस में सामिल लोगों ने मजदूर विरोधी निती को वापस लेने की मांग की साथ ही समान काम के लिए समान वेतन और मासिक पैंसन देने की बात कही बागलपुर इस्टसन चोक से निकाले गए जुलूस का नेत्रित्व एक्टू के जिलास अची मुकेस मुक्त ने किया वहीं मुकेस मुक्त ने कहा कि बारस सुत्री मांग पर सरकार जब तक विचार नहीं करेगी तब तक आंदोलन जारी रहेगा इधर संगठन से जुले लोगों ने लेवर कोड बिल, न्यू पेंसन स्कीम, महंगाई, नीजी करण, ठेका करण, एफडी आई, एनर्सी और सी और सी ए के खिलाफ पर दर्सन किया और मुदी सरकार को संप्रदाइक हिंसा फैलाने वाली सरकार बतलाया इसके बाद बैनर पोश्टर के साथ सैकड़ों की संख्या में मजदूर संगठन से जुले लोग समाहर नाले पहुँचे और जिलादिकारी परनब कुमार को अपनी मांग पत्र का ग्यापन सौपा बिल्कुल एकदम स्रम विरोधी सिपनिती नहीं है आज तक की सरकारों ने जो मजदूर वर पर हमले किये हैं मोधी सरकार उसमें सबसे आगे है इन्होंने आजादी अंदोलन से लेकर के आज तक मजदूरों ने खून पसीना पहा करके अपनी सहाथतें दे करके जो 44 लेवर कानून मज़़ूरों के हीद में बनवाया था उन तमाम कानूनों को मोधी सरकार ने खत्म कर दिया राश्ट ये स्रमिक सम्मेलन के आवाहन पर बुद्दवार को बैंकों में एक दिवसिया हर्ताल रहा और अपनी मांगों के समर्थन में नारेवाजी की इधर SBI को छोड़ कर भागलपूर के सभी बैंक बंद दिखे कुछ अस्थानों पर ATM से पैसे की निकासी के लिए लोगों की भील जूटी रही लेकिन दो पहर तक ATM भी खाली हो गया बिहार प्रोविंसियल बैंक इंप्लाइज असोसियेशन के महासचीव अर्विंद कुमार रामा ने कहा कि हर्ताल में पाँच संगठन All India Bank इंप्लाइज असोसियेशन, Bank इंप्लाइज फेडरेशन, Indian National Bank इंप्लाइज फेडरेशन सामिल है महासचीव ने बताया कि जिले भर के 162 ब्रांच और 100 से भी अधिक ATM बंध हैं हर्ताल के दोरान लगवक 300 कडोर रूपे का लेन देन प्रभावित हुआ वहीं भागलपूर Union Bank के बाहर धरना पर बैठे Bank करमचारियों ने सरकार के खिलाफ जम कर नारेबाजी की और मांग पूरी नहीं होने तक आंदोलन जारी रखने की बात कही परदर्सन कर रही Union Bank Employees Union के उप महासचीव बालकृसन पुद्दार ने कहा कि Trade Union के समर्थन में बीफी समयत कई संगठन हर्ताल में सामिल है वहीं बैंक रमचारियों ने ग्यारवी वेतन समझोता जल्द लागू करने बैंकों का मरजर बंद करने और NPA को कम करने की मांग की हर्ताल में जेपी जा, मदन हरी जन, विपिन कुमार, रवी कुमार, तारकेस्वर परसाद, NK सिन्ना समयत कई लोग मवजूद थे हमारा मांग वो National Trade Union Convention का जो डिमांड है हम लोग उसको सपूप कर रहे हैं कि मंदूरों का मिनिमम्म वेज परति मांग हो उसको पेंचान दस अजार रुपिया दिया जाए क्या मांग है आज आपनों के हम ना मांग है कि बैंकों का एगार में बेतर सम्दोता जल जल के जल करना होगा जल जीवन हर्याली यात्रा के दौरान बिहार के मुख्यमंतरी नितीश कुमार गुरुवार को साकुंड के भुल्ली पंचायत पहुचेंगे सीम के दौरे को लेकर प्रस्तासनिक तयारी तेज कर दी गई है सीम के आगमन को लेकर भुल्ली में 19 तरह के स्टॉल लगाए जाएंगे जिसको लेकर डियम ने संभंधित विवागों को सभी स्टॉल लगा लेने का निर्देश दिया है भुल्ली में आयोजित सभा में 125 पदादिकारी वा 500 पुलिस बल रहेंगे सीम के आगमन की तैयारी को लेकर भुल्ली पंचायत के सडक, नाला, चापा नल, कुवां, तलावादी की सापसफाई कर चमका दिया गया है साथ ही भुल्ली पंचायत भवन को भी आकरसक रूप से सजाया गया है एवं सीम की सभा के लिए भव्य मंच का निर्मान किया गया है इसके पूर्व मुख्यमंत्री नितिसकुमार गुरुवार को बाका के चानन डेम पहुँचेंगे जहां सीम सरकार द्वारा चलाई जा रही जल जीवन हरियाली के कारियों का जायजा लेंगे मुख्यमंत्री के आने की तयारी में जिला परसासन की और से सुरक्षा के चाक चौबन इंतियाम किये गये है मुख्यमंत्री की सुरक्षा में जिला पुलिस बलके साथ CIT एवं सीरपीफ के जवानों को भी लगाया गया है पूरे बिहार में सितलहर का सितम जारी है वहीं कडाके की ठंड को देखते वे जिले के सभी प्राथमिक और मदविद्याले को 12 जनवरी तक बंद कर दिया गया है बुद्वार को जिलादिकारी परणब कुमार ने आदेश जारी करते वे जिले के सभी प्राथमिक और मद विद्याले में कक्छा पांस तक के स्कूलों को बंद कर दिया जबकि छटी से दसमी कक्छा तक इसकूल के समय में बतलाव किया है डीम ने कहा कि कक्षा 6 से 10 तक के चात्रों की 10 बजे से 2 बजे तक कक्षा संचालित होगी जारी किये गए पत्र में डीम ने कहा कि ठंड के मौसम में बच्चों के स्वास्त पर परतिकूल असर पढ़ सकता है जिसके कारण स्कूल को बंद रखने का आदेश जारी किया गया है ट्रेड यूनियन के राष्टी व्यापी हर्ताल को देखते वे जिले भर में सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये गए थे भागलपूर SSP आसीज भारती के निर्देश पर इस्ट्रेशन चौक, ततारपूर चौक, परवत्ती चौक, खलिपावाग चौक, कचरी चौक, तिलकामांजी चौक समेथ कई इस्थानों पर मजिश्ट्रेट के साथ पुलीस बलों की परतिन्युक्ति की गई थी महिलाएवन पुरुस बल के साथ कोतवाली इंस्पेक्टर अमर विस्वास सुभा से ही इस्टेशन चौक पर मुस्तेद दिखे बंद के दोरान उपद्रवियों से निपटने के लिए पुलीस परसासन की ओर से मुकमल व्यवस्था की गई थी दंगा नियंत्रन वहान के साथ पुलीस के जवान सभी चौक चौराओं पर चौकस नजर आए सिट्रीएसपी राजवन सिंग ने कहा कि पुर्व घोसित बंदी को देखते वे सुरक्षा के कड़े इंतजाम किये गए हैं साथ ही बंद के दोरान उपद्रव मचाने और हंगामा करने वालों पर पुलीस की पहिनी नजर है वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद जी हाँ अब आपके सर भागलपूर में विश्वस्तरिय पढ़ाई की सुविदा पहली बार जीडी गोईंग का पब्लिक स्कोल, CBSC कॉरिकोलम, नरसरी से 7 तक की पढ़ाई सेंट्रलाइस्ट एर कंडिशन कैंपस, AC बस विच जीपियस औन सीसी टीवी चाहे आवासिय हो या डे स्कॉलर, बच्चों के सरवांगिन विकास के लिए पढ़ाई के साथ-साथ योग, खेल, कला और ये लाइबरेरी भी हमारा पता है जीडी गोईंग का पब्लिक स्कोल, जीचो, बिसनपूर, भागलपूर कॉंटेक्ट नमबर 7672800010 एन्मिशन इस गोईंग ओन कैंसर से डरे नहीं, कैंसर से संघर्ष करें और साहस रखें सही समय और सही जगा पर इलाज करवाने से आप इस संघर्ष में हमेशा आगे रहेंगे और इस संघर्ष में आपके साथ है भारत विख्यात होस्पीटल समून नारायना हेल्थ ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करें 9199446571 यादरे 9199446571 नारायना हेल्थ शांदार बैंकवेट हॉल में भैब शादी का अनन्द लिजिए अब अपने शहर भागलपूर में शहर के हिर्द्य अस्थल्थ किलकामाजी चौप पर इस्थित मान्यवर बैंकवेट हॉल अब आपकी सेवा में सदैव तत परिए 23 हज़ार वर्फिट में फैला मान्यवर बैंकवेट हर तरह की आधूनिक सा सज्जा एवं सेंटरली एर कंडिसन के साथ शादी रिशेप्शन पार्टी एवं अनेक आयजनों में चारचान लगाने को तैयार शांदार वेन्यू एवं लाजबाब गेश्ट हाउस बिहार जरकंड का इकलोता एस्मार्ट बैंकवेट हॉल आपके शहर भागलपूर में अब आपके लिए मान्यवर बैंकवेट हॉल खुसियां बातें अपनों के साथ ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है बढ़ते हैं अगली ख़वर की ओर गुजरात के हमदाबाद में NSUI के कारीकरताओं की पिटाई और JNU में छात्रों के उपर हुए हमले के विरोध में परदर्सन जारी है बुद्वार को भागलपूर के सहीद भगत सिंग चौक पर NSUI के कारीकरताओं ने ग्री मंत्री अमित्सा का पुतलाफू का और सरकार वीरोधी नारे लगाए पुर्वजिला द्यक्स परसांत मनर्जी के नेत्रीत में छात्र संगठान NSUI के कारीकरताओं ने अमित्सा के खिलाब जम कर भडास निकाला और छात्रों पर हुए हमले की कली निंदा की मौगे पर नीरच कुमार, मुहम्मद साहिद हुशैन, आरियन राज, जावेद, क्रिस्नानंद समेट कई कारीकरता मौजूद थे भागलपूर SSP आसिस भारती के निर्देश पर चलाया जा रहा है, रोकोटो को अभियान के दौरान ललमटिया थाना पुलिस ने सराब के नसे में साथ लोगों को गिरफतार किया है दरसल लनमटिया थाना अध्यक्चोंपरकास के नेत्रित में मंगलवार की रात तलासी अभियान चलाया जा रहा था इसे दौरान एक आटो को तलासी के लिए रोका गया, जिसके बाद आटो पर सवार सभी लोगों के मुह से शराब की बदबू आने लगी वहीं पुलिस ने सातू की ब्रेथ एनलाइजर से जाच की जिसमें सराब पीने की पुष्टी हुई है पकड़े गए सभी लोगों की पहचान मंटू मंडल, सुनिल कुमार, गौरब कुमार, गौतम कुमार, कारगिल कुमार, रवी कुमार एवं सुधानसु कुमार के रूप में हुई है बहुजन स्टूरेंट यूनियन की ओर से बुद्वार को तिलकावांजी भागलपुर विस्विध्याले के पीजी विवाग एबम कॉलेज को बंद कराया गया बंद समर्थकों ने बियन कॉलेज से जुलूस निकाला और इसके बाद TNB मडवारी और PG केंपस में चल रही कक्छा को बाधित किया चात्रों का समू मडवारी कॉलेज से निकल कर सीधे बिस्विध्याले के प्रसास्तनिक भवन पहुँचा और मुख्य द्वार के सामने केंद्र सरकार की नितियों के खिलाप जम कर नारेवाजी की चात्रों ने कहा कि मोदी सरकार जनविरोधी कारी कर रही है साथ ही सिक्षा का निजी करन करना चाहती है बहुजन इस्टुडेंट यूनियन के मिथलेज विस्वास ने कहा कि भाचवा सरकार पुलिस के सहारे चात्रों पर हमला करवा रही है मौके पर चंदन कुमार समयत कई चात्र मौजूद थे राष्ट्रिया सेवा योजना की और से बुदवार को भागलपूर के माडवाली कॉलेज में स्वक्ष भारत अभियान पर चार दिवसिया कारिक्रम का सुबारंब किया गया भारत सरकार के युवा एवं खेल मंत्राले द्वारा निर्देशित कारिक्रम के पहले दिन कारिसाला योजित की गई कारिक्रम का उधगाटन तिलका मांजी भागलपूर विस्विद्याले के प्रतिकुलपती प्रोफेसर राम यतन परसाद इसके बाद प्रतिकुलपती प्रोफेसर राम यतन परसाद ने नस्स के किरिया कलापों की जमकर परसंसा की और छात्र छात्रों को स्वक्षता अभियान चलाने के लिए सुबकाम नाएं दी डिएश डबलू डॉक्टर योगेंदर महतो ने कहा कि स्वक्षता बनी रहे इसके लिए सबसे पहले लोगों को अपनी मांसिक्ता में परिवर्तन लाना होगा वही अनेसेस के कारिक्रम पदादिकारी डॉक्टर आसीस मिस्रन ने कहा कि स्वक्षता रेंकिंग में भागलपूर देश के सिर्ष एक सो सहरों से बाहर है समन्वाय डॉक्टर दीपो महतों ने छात्रों को बहतर कारी करने के लिए प्रेरित किया मौके पर डॉक्टर बलवीर कुमार, डॉक्टर सास्तिका दास, इंद्र भूशन, मिर्थिउन जै, युबराज कुमार, मुशकान, खातुन समेत, कई स्वेम सेवक, स्वेम सेविका, सिक्षक और छात्र छात्रा मौजूद थे लाइन्स कलब अब भागलपूर की ओर से बुद्वार को देवी बावु धरमसला में विंटर कार्निवल फंड एंड मस्ती का आयोजन किया गया कारेक्टरम की अधिक्षता कलब की अध्यक्षा ससी भुवानिया नहीं की इस दोरान लोगों ने एक दूसरे को नए साल की बढ़ाई दी और नववर्स में कुछ नया करने का संकल्प लिया सदाबहार गानों पर महिला एवन पुरूस ने जमकर मस्ती की और चटपटी बातों से लोगों को खूब हसाया और तालिया बटोरी वहीं कलब के सदेस्टों ने सामुहिक रूप से डांस किया साथ ही एक दूसरे को सर्प्राइज दिया मंच से राके स्रंजन केशरी, संकरलाल जैन, गोविन अगरवाल, कुंज बिहारी, संतो सगरवाल, निलम अगरवाल, पूनम पांडे समेथ कई लोगों ने अपनी बात रखी आई हम आपको दिखाते हैं फ़न एन मस्तिक कार्निवल की कुछ जलकिया नागरिक्ता संसोधन कानून, नर्सी और अब जेनियो में छात्रों पर हुए हमले के विरोध में देजवर में विरोध परदर्सन तेज हो गया है बुदवार को संबिदान वचाओ, देजवचाओ, समीती की ओर से राष्टी अव्यापी हर्ताल के बीच भागलपूर के चमपानगर से विसाल जुलूस निकाला गया हाथों में तिरंगा, बैनर और तक्तिलियत छात्रों ने परदान मंत्री नरेंद्र मोदी और ग्री मंत्री अमित्सा के खिलाब जमकर नारेवाजी की जुलूस में सामील लोगों ने परधान मंत्री और ग्री मंत्री का पुतला फुका साथी जेनियू में छात्रों पर हुए हमले की निंदा की इस दोरान कुछ छात्रों ने पुतला धहन करने के बाद सलक जाम करने का प्रियास किया लेकिन पुलिस की सूजबूज से मामला सांथ हो गया इदर इस्टेशन चौक पर कई समाजिक संगठन के लोगों ने नागरिक्ता संसोधन कानून और नर्सी का खंडन किया साथी सरकार से नए कानून को वापस लेने की मांग की परिदी के उदय और जमावत इस्लामी हिंद के परमंडलिया परवारी मौलाना फारुक नद्वी ने कहा कि मौजुदा सरकार लोकतंद्र की हत्या करना चाहती है वक्ताओं ने जेनियों की घटनाओं को सर्मनाक बताते हुए दोसियों पर कारिवाई करने की मांग की परवत्ता पंचायत में वासिक सत्संग अधिवेशन का आयोजन किया गया पांचवे वार्षिक अधिवेशन में रिसी महरसी परमानंद बावा सुभास आनंद समयत कई धार्मी की द्वानों ने सिर्कत की इस दोरान संतों ने भगवान के बताए रास्ते पर चलने की बात कही महरसी परमानंद ने कहा कि मानपता सबसे वड़ा धर्म है वहीं बावा सुभास आनंद ने बताए कि मनुष्य को सभी धर्म के लोगों के प्रती दिल में सच्ची सर्धा रखनी चाहिए सच्च के दोरान भजन किर्टन का भी आयोजन किया गया जिसमें भक्तों ने आस्था में लीन होकर भगवान को याद किया मौगे पर कैलास पासवान अजय पासवान नंदलाल दसरत चंदन कुमार समेत काफी संख्या में लोग मौजूद थे और अंत में चलते चलते एक नजय डालते हैं हेडलाइन्स पर देश्वियापी बंदी का भागलपुर में दिखा व्यापक असर मजदूर संगठन ने केंद सरकार की नितियों के खिलाप किया परदर्शन ट्रेड यूनियन के आवाहन पर प्रेंक करमचारी रहे हरताल पर जिले में 300 कलोर का कारोबार हुआ प्रभावित बागलपुर और पाका में गुरुवार को मुख्यूंतरी नितिश कुमार कई योजनाओं का करेंगे सिलान्यास सारी तैयारी हुई पूरी खंड को देखते वे 12 जनुरी तक जिले के सभी स्कूल रहेंगे बंद डियम परनप कुमार ने जारी किये आदेस और बंदी के दौरान सुरक्षा के दिखे पुखता इंतिजाम सभी चौक चौराओं पर मजिस्ट्रेट के साथ पूलीस जवान थे तैयनाद फिलाल इस बुलिटिन में इतना ही नमस्कार